असलाम अलेकुम बच्चो मेरम क्यूरी की लेक्चर फोर रेस्पारेटरी सिस्टम की आम बिमारियों जैसा कि हमने लास्ट टॉपिक में रेस्पारेटरी सिस्टम उसके पार्स और उसकी एहमेद के बारे में पढ़ा था बच्चो क्या बता सकते हैं कि सांस लेने और रेस्पारेशन में क्या फर्ख है? जी हाँ, सांस लेने की अमल के दुरान हम हवा में से आक्सिजन के लेने और कार्बन डाइकसाइड को बाहर निकालने का काम करते हैं जबकि अक्सिजन के जरीए खुराक में से एनरजी को हासिल करने का अमल रेस्पारेशन कहलाता है आज की टॉपिक को शुरू करने से पहले हम रेस्पारेशन सिस्टम का जलने के अमल के साथ मवाजना करते हैं आईए बुक से मदाल्या करते हैं 1.3.1 सांस लेने के अमल और जलने के अमल का मवाजना सांस लेने और जलने के अवामल का मवाजना किया जा सकता है दोनों अवामल के दुरान इंधन से एनरजी खारिज होती है दोनों अवामल में ऑक्सीजन इस्तिमाल होती और कारबन डायोकसाइट खारिज होती है दोनों अवामिल के दुरान बड़ा फर्क इनके एनरजी खारिज करने की शरा है सांस लेने के अमल में एनरजी का एखराज जलने के अमल के निस्बत बहुत सुस्त होता है और इसकी शरा को कंट्रोल भी किया जा सकता है इसको मजीद अच्छे से समझने के लिए एक वीडियो क्लिप देखते हैं मुझे उमीद है कि आपको रैस्पारेटरी सिस्टम के मतालिख बन्यादी मालुमात हासिल हो गई होगी हमारे जिसम को मुखत बिमारियों से बचाने के लिए हमें अपने रैस्पारेटरी सिस्टम की हिभास्त करना होगी आइए बुक से मतालिया करते हैं 1.4. Respiratory System की आम बेमारियां Common Diseases of Respiratory System Respiratory System की आम खराबियों में नजला, Common Cold, Influenza, Nimmunia, तपदिक, Tuber Closes और फेपरों का कैंसर यानि लंग कैंसर शामिल हैं यहां हम नजला और नमुनिया पर बहस करेंगे Respiratory System हमारी पूरी बाड़ी का सबसे पहचीदा निजाम है इसके बगएर हम अफ़ाल सरणजाम देने के काबिल नहीं होते जैसा के सांस लेना वगएरा लेकिन बहुत सी बिमारियां ऐसी हैं जो आपके फेपरों को मतासर कर सकती हैं इस वीडियो में मैं हमारे Respiratory System को नुकसान पहुंचाने वली चीजों के बारे में बताऊंगा Bronchitis हमारे पेपरों में एक म्यूकस मेंबरीन है Bronchi में हवा का गुजरना Inflamed बन जाता है जब मेंबरीन सूज कर मोटी हो जाती है तो ये फेपरों में हवा के गुजरने के रास्ते को तंग कर देती है जो के खांसी सांस का फूलना और बलगम का बाइस बनती है फेपडों का कैंसर जैसा के नाम से जाहर है एक किसम का कैंसर है जो के आपके फेपडों में होता है आम दोर पर अब्तदाई स्टेज पर इसके असराथ जाहर नहीं होते लेकिन जब ये डिवेलप होते हैं तो आपको तकलीफ देखांसी, वजन का गिरना, यहां तक के सांस का फूलना वगारा का सामना करना पड़ता है पेपड़ों के कैंसर की वजुहात में से एक वज़ा पेपड़ों की ऐलरजी है ये कुछ वजुहात की वज़ा से हो सकता है जैसा के स्मोकिंग बगारा, नमूनिया एक फेपड़ों का इन्फेक्शन है जो के आपको बेक्टेरिया से हासल होता है अगर इसका मुनासिब तो पर इलाज ना करा जाए तो ये मौत का सबब बन सकता है जब आपको नमूनिया होता है, जिन इलामात का आपको सामना करना पड़ता है वो खांसी, बुखार, यहां तक कि सांस लेने में दुश्वारी वगारा हो सकते हैं एस्थमा, एक ब्रांकियल ट्यूब में सूजन की वज़ा से होता है क्योंकि ट्यूब्स के अंदर ज्यादा मिकदार में चिपकने वाला मादा पैदा होता है जब आपको सामना के मरीज़ पर हमला होता है, तो उनकी हवा की नालियां सخت होकर सूच जाती है या म्यूकिस से भर जाती है, इने सांस लेने के लिए इन्हेलर की जरूरत होती है ये एक चीज जो इनके हमलों की वज़ा बनती है, वो गर्दो गुबार और उसके अज़ा है जब ये किसी ऐसे इनसान में दाखिल होती है, जिसको ऐस्तमा हो, तो ये बहुत सخت अटैक की वज़ा बनती है एमफोसीमा फेपरों की बिमारी की एक खतरनाक शकल है जब आपको एमफोसीमा होता है, तो आपको सांस लेने में दुश्वारी होती है क्योंकि आप हवा की कुछ मिगदार इन्हेल या एक्जेल कर सकते हैं एमफोसीमा में एक ही वक्त में हवा फेपरों में एर पॉकेट बनाती है और हवा इन पॉकेट्स में फच जाती है ये पेपरों को बड़ा कर देती है, जो कि शक्स को सांस लेने में दुश्वारी का बाइस बनती है टॉपिक नमबर वन, कॉमन कोल्ड, इस बिमारी की अलामात ये है नजला यानि कॉमन कोल्ड, नजला रस्पारियोटी सिस्टम की एक आम बिमारी है नजले का वाइरस, खांसने, चीकने या नजला की किसी मरीज की चीजों को चूने से एक शक्स से दूसरे शक्स में मुंत्किल हो सकता है गले की दुखन, खांसी, बहती वी नाग, घुटन, चींको का आना, सर्दत वगरा नजले की अलामात है नजले के दुरान हमें बुखार भी हो सकता है नजले के लिए कोई मकसूस दवाई नहीं है ताहम आप इस तरह की एहतियाते कर सकते हैं जैसा के मकमल आराम करें, ज्यादा मिकदार में मश्रूबात पिएं और अगर अलामात बर करार रहें तो अपने डॉक्टर से मश्रूबात करें उमीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप कोल और फ्लू में फर्ट कर सकते हैं आईए कोमन कोल को समझने के लिए ये एक वीडियो देखते हैं आईए के वीडियो देखते हैं आईए के वीडियो देखते हैं जी तो बच्चो कोमन कोल को समझने के बाद क्या आप बता सकते हैं कोमन कोल की रोक थाम के लिए हम क्या कर सकते हैं जी हाँ बच्चे सबसे ज्यादा कोमन कोल का शिकार होते हैं और इसको घर लाने का सबब बनते हैं और इनकी वज़ा से घर के दूसरे अफराद भी इसमें मबतला हो सकते हैं बच्चे 30 मिनिट्स में करीबन 300 दफा घर के मुख्तलिफ जगों को टच करके उन में वाइरस मनतकल करते हैं आप इन जगों को बकाइदगी से जरा सीम कुश क्लीनर से साफ करके उस से बच सकते हैं अच्छे हिफजाने सहत के असूलों पर अमल करके और वेक्सिनेशन के जरीए आप खुद को अपने घर वालों को कोमन कोल और फ्लू से बचा सकते हैं आज कर आपके स्कूल से चुटियों की बुनियादी वज़ा भी यही थी ताके करोना वाइरस को ज्यादा फैलने से रोका जा सके क्योंकि यह वाइरस भी हमारे रेस्पारेट्री सिस्टम पर असरंदाज होकर मौत का सबब बनता है यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेग